मैं सभी मेरे भेन भाईयों से खासकर महिला उने के नाते मैं मेरी माताओं से मेरी बेटियों से हाथ जोड़के आप लोगों से प्राथना कर रही हूं कि जो 14 अप्रेल तक हम लोगों को समय दिया है परधान मंत्री जी ने कि आप लोग 14 अप्रेल तक घर रहे हैं तो यह हमारे स्वास्ते के लिए मैं एक बात जरूर कहूंगे आप लोगों से कि देश का राजा जब हाथ जोड़के आप लोगों से बार बार ये बिंती करें कि प्लीज आप घरों में रहें तो आप सोचो कि ये जो कोरोना महामारी आज के दिन मैं कहूंगे अमेरिका इटल कि चाइना इन देशों में फैलने के बाद आज भारत में भी परवेश कर चुकी है ये कोई छोटी मोटी बिमारी नहीं है ये बहुत बड़ी बिमारी है जैसे बड़े बुजूर्ग कहते थे ना काति की बिमारी वह हम लोगों ने तो नहीं देखी पर ये मतलब एक देखन अमेरिया में या पशों में या पक्षों में फैल की ना फिर आप ही सोचो कि ये कंट्रोल नहीं होगी तो अभी हमारे पास जो है वो बहुत समय है इसको कंट्रोल करने का और 14 अप्रेल तक अगर हम लोग देश के परधानमंत्री की बात मान कर घरों में बैठे रहेंगे त तो हमारा कुछ नहीं बिगरना उल्टी के बहुत समय बाद मैं कहूंगी कि एक दूसरे को समय देने का जो समय है वो हम लोगों को मिला है तो ज्यादा से ज्यादा घरों के अंदर रहें अच्छे ची पिक्चर्स देखिए अच्छे ची सीरियल्स देखिए और सारा परिवा साबुन कोई भी साबुन मिले को जरूरी नहीं कि आप जो बता रहें वहीं साबुन यूज करें जो भी आपको साबुन मिले उसको लेकर तीस बारी दीरे दीरे अगर आप रगड़ के हाथ होएंगे तो वह 20 सेकिंड या आपके हाथ जो हैं दूलेंगे और यह बिमारी से मिलेगा दूसरा मैं कहूंगे कि बड़े बुजुर्ग जो है खासकर घरों से निकलना बंद कर दे क्योंकि भीवारी जो है वह बड़े बजूर्गों के और बच्चों में जो हूँ सबसे ज़्यादा जो है वह आटैक करती है तो यह लोग घरों में रहें और राशन के लि इतने भी राशन हमारे भोजन से समंद्धी है जहां राशन मिलता है वो दुकाने खुल लिए हैं तो हमें प्रेशान होने की कोई जूर्थ नहीं है आप लोगों को समय पर हर चीज जो है वो उपलब्थ होईगी किसी कारणवश अगर हमें घर से बाढ़ जाना पड़े तो मास्क पैन कर जरूर जरूर आप लोग घर से बाढ़ जाएगी और अपने स्वास्ते का ध्यान रखिए दूसरों के जब आप नहीं निकलोगे तो आप अपने स्वास्ते के साथ साथ किसी और की जिंदगी भी बचा रहे हो क्योंकि जब आप बाहर नहीं निकलोगे तो यह विमारी कोरोना महामारी जो और फूह नहीं फैलेगी जितना ज्यादा होसके आप लोग 14 अप्रेल तक कर रही और अपने सुख्त